इसलाम अलेकुम स्टुडेंट्स एफ और यू एसली हेर मी अच्छा इव दू लाइक मंडे वैनस डे मंडे बारिश की वजासे और वैनस डे को किलास मेरी इंडिविजल एमर्जिंसी के जासे ना होने के जासे आपका पहली किलास अब तक नहीं हो सकी तो यह वीडियो जस्ट ब्रीफ की गए है और मंडे को हम मिलें तो आपके बैसिक आइडिया हो इस कोर्स के अवाले से तो इंस्ट्रक्शन मुझे क्या आपको देनी है यूव रजिस्टर यूर्स पर प्रोजेक एवलिशन इन दिस कोर्स बैसिकली फाइन स्लेक्टिव अगर मैं इसको बहुत सिंपल वे में बात करों तो सिंपल वे में इसकोर्स नथिंग बट दी अप्लिकेशन ओफ यूव टॉपिक विच यूव अलड़ी डिस्टरिद इस करना हमने इसकी अप्लिकेशन डिसकस करनी है इस पूरे कॉर्स में यही है और तो आहें प्रोवाइडिड ओल्ड मेट्रियल जो के आप लेट्स अगो टूवर्ड ब्लेकपॉर्ड पर आते हैं तो आपके पास सबसे प्ले लेक्टर्स का फोल्डर है आम शूर आपने यहां लिए पर कोर्स आउटलाइन को एकस्प्लोर कर लिया है और यह कॉर्स आउटलाइन आपके सामने पहले से ही मौचुद है लट में ओपन गॉर्स को साउटलाइन तीजी 1 मैं इसको ब्रीफ कर लूँ रिकॉर्डिंग हो रही है यह तो आपने यह सारा मिट्यल पर लेकिन इन topics में recommended reading आपके पास मौझूद है और ये सारा material आपके पास मौझूद है लेकिन मैं आचा आपकी सबसे काम की बाद जो 100 marks का course है इसके assessment किस तरीके से semester task feasibility study इस इस पूरी चीज़ है मौझूद है ठीक है कि financial final report बनानी होगे financial model बनाना होगा presentation वाइवाबस कुछ इसके marks होंगे final exams आपका technically 20 marks ही होंगे क्योंकि बाकी 20 marks आपके link होंगे तो इसकी पूरी briefing मुझे आपको देनी हो और वो किस तरीके से रहनी है उसी के लिए हम यहाँ पर मुझूद है तो basically capital budgeting के aspect किस तरीके से आना है let me share I want you के आप course outline के साथ साथ एक और चीज़ जो के जरूर study कर गया है which is apart from course outline वो मुझूद है material आपने explore किया और telegram के link अगर आपको नहीं होता मैंने announcement के जरीए आपको hint दे दिए कि किस तरीके से telegram join करना है और उसका मसला कैसा solve होगा session one में हमारी यह चीज़े में detail में discuss करूंगा लेकिन यह comprehensive financial model किया है pre-feasibility study क्या है मेरा introduction नाम जो student मुझसे पढ़ चुके होना idea है जो नहीं पढ़ है तो वो इस video को explore कर लीजिएगा कि session one में हमारा क्या होगा लेकिन यह material आप देखकर आएंगे लेकिन इस material में से मैं आपके सामने एक hint दे देता हूं लेकिन उस hint के लिए मुझे पहले project detail पर जाना होगा तो यह comprehensive project जो आपके 50 marks का है वो तीन हिस्सों में divide होगा आपको एक final report बनानी होगी of course मैं group में लूँगा यह क्योंके summer में individual नहीं करवा सकते है ठीक है एक final feasibility study अब यह final feasibility study report कैसे बनानी है इसके लिए आपके पास अगर hint मौझूद हो तो let me share के yes comprehensive project detail में जाते हैं तो यह pre-feasibility semida की reports आ रही है यह ostrich farming के ओपर एक smida की professional report है यह report कैसे explore होगी तो अल्द 27 पेच कि यह पूरे group में आपको इस तरह की report बनानी है अब ज़रूरी नहीं है कि यह ostrich farming पर एक report बनानी है आपको अपने business के start-up idea की financial feasibility की report बनानी है let me link from one of the another example के आपने एक entrepreneurship का course पढ़ा होगा ठीक है अगर पढ़ा है तो उसमें एक business idea के ओपर काम करना होता था I will say के आपके पास एक business idea है लेकिन उस business idea की financial feasibility किस तरीके से बनाई चाहती है उसका आपको idea होना चाहिए वो feasibility bankable होनी चाहिए bankable का मतलब अगर आप किसी bank से loan के लिए apply करते हैं या किसी angel investor से या joint venture purpose के लिए से seed funding के लिए जाते हैं I am using some of the technical term के angel investor या seed funding के लिए आप जाते हैं या basically loan के लिए apply करते हैं तो उनको क्या reports लाइख करेंगे financial perspective में आपके numbers किस तरीके से gold होंगे जरूरी नहीं है कि वो number accurate होने चाहिए लेकिन उसकी projections किस तरीके से करते हैं इस किसम की report बनानी है तो इस किसम की report बनाने के लिए आपको तीन areas के पर काम करना होगा एक financial feasibility जिसके basically 20 marks हैं दूसरा comprehensive financial model को अरना होगा अब यह financial model कैसे बनाना होगा इसको study कर लीजेगा कि यह methodology कैसे बनेगा कि उस business की sales या cost of sales या service basis के idea होगा ठीक है यह feasibility study का sample मैंने जमेडा का बताया लेकिन comprehensive financial study का model भी आपके पास मुझूद है सर यह कहां पर मुझूद है यह project detail में जाते हैं तो यह comprehensive financial model आप download करेंगे तो यह आपके पास आ रहा होगा let me download from here और यह ही आपके पास आ गया और week one में अब मैं इस excel file को करता हूं तो एक sample model मौडल मौझूद है gaming zone के business के लिया से होगा कि first time मैंने जब financial modeling perspective में यह course पढ़ाया था था fall 13 में अब यह gaming zone के business का idea इसको explore कीजिएगा यह क्या है इसके बारे में सारी चीज़ा मौझूद है और in short में कहूंगा कि आप simply कह सकते हैं कि local wording में कहूंगा token वाले जो लें और अगर इसको corporate wording के लिया से कहते हैं कि card swipe basis पे अगर children की riding's वगेरा हो या gaming's वगेरा हो तो उसकी feasibility किस तरीके से बनेगी तो यह comprehensive financial model यह भी आपको as a group पे बनाना होगा अचा अब यह किस तरीके से बनाना होगा कि अगर मिसाल के तौर पे में 10 गंटे open होगा तो इसकी NPV IRR यह आ रहे हैं अब NPV क्या IRR क्या यह finance for major में आप पढ़ चुके हैं although हम थोड़ा सा introductory level पे शुरू की किनासिस में discuss करेंगे but you should be able के भाई यह 10 गंटे को अगर मैं 8 गंटे करता हो तो कुछ ना कुछ चेंजिस आ रही होंगी इसके reason दे दूँगा क्योंकि मैंने share करते हैं कुछ adjustment की हैं लेकिन financial model को अपने तोर पर यह explore जरूर कर लीजेगा कि इसका impact से किस किस तरीके से आ रहा होगा ठीक है revenues वगेरा के लिया से तो वह आपको link बनाने आना चाहिए अच्छा यह अगर करते हैं तो पहले change नहीं हो रहे था हम चेंज हो गए यह numbers तो numbers किस तरीके से link हो रहे होंगे 25 के बजाए अगर 20 numbers होते हैं तो यह चीजें किस तरीके से आ रही होंगे refresh यह numbers यह थोड़ा hang हो रहा है सेव करता हैं तो यह numbers auto update हो रहे हैं इस वोग मेरी following हो रही है but I will show this you in class अबर अपने तोर पे इस तमाम material को explore करके आना है इस वीडियो का purpose यह है अच्छा group work होगा इसके comprehensive model पे अगर हम जाते हैं और तीसरा part क्या होगा इसकी देखा जाए तो group presentation जो के 10 marks की होगी in the end ठीक है तो यह किस तरीके से अच्छा में marks इसकी adjustment कर दूंगा बैसे के लिए 10 के मज़े 15 marks की होगी वह मैं discuss कर लूंगा और 20 marks देखा जाए तो step by step एक की report होगी जैसे कि first august को Monday को मुझे आपके group और नम final चाहिए लेकिन I know कि यह नहीं हो सकेंगे last week अगर class होती तो तब एक हफ़ते का time देता बट हम सिर्फ यही कह रहे होंगे कि second week की Monday ना सही 3rd August तक यह finalize होना चाहिए तो of course में Monday की class में आपको यह सारी चीज़ें छोड़ा से detail में course context के लिया से repeat कर रहा हूंगा लेकिन अगर किसी वज़ा से कोई late होगा तो वो अगर information miss कर रहा होगा तो वो यह वीडियो देखकर आएगा तो बेटर है वीडियो में मैं आपको brief नहीं कर रहा है आप यह बता रहा हूं कि सारा material आपके पास मौझूद है यहाँ पर आपको इन तमाम project details related जितनी भी चीज़ें हैं ठीक है इस folder के अंदर टेक्निकली टेक्निकली जो मैं आपके सामने यह तेजी से ब्रीफ कर दो कि 100 marks में से नॉर्मली क्या होता था सा 35 marks class participation 25 marks का mid-term और 40 का final होता था लेकिन हमारे इस course में क्या हो रहा होगा basically project जो है जो समेडा का project है वो 70 marks का होगा 10 marks का IU का एक और centralized stock challenge होगा वो must है और 20 marks ही का final होगा तो सर क्या यह 70 marks कि से लटीड होंगे project से लटीड होंगे 50 marks submission के 20 marks how you are going to process यानि weekly basis पे आप जो काम कर रहे होंगे तो इसकी चीज़ें इस तरीके से आ रहे होंगे 50 marks final submission की होंगे लेकिन believe me अगर आप यह काम साथ साथ कर रहे होंगे तो आपके 50 marks easy होंगे ऐसा नहीं होगा कि एक हफते में लग के 70 marks आप कर लें तो यहां पर आपके group members सोच समझ के बनाईएगा आप कैसे बनाने हैं किस topic पर idea पर काम करना है वो brainstorming session में आपको दे रहा होंगा यानि 1st August को जब हम अंडे को मिलेंगे तो इसकी modalities को और detail में discuss करेंगे लेकिन modalities को जिस तरीके से होंगी कि 70 marks जो project है वो 70 marks में से 50 marks के भी तीन break up में ने बता दिये 20 marks report समेड़ा की अचा अब समेड़ा की report मेंने sample report समेड़ा की तरह की का हुआ इस तरह की report आपको बनानी है 15 marks देखा जाए तो आपके Excel financial model के होंगे और 15 marks आपकी presentation के होंगे तो यह जो बाकी 20 marks हैं वो 20 marks किस तरीके से होंगे 4 marks के 5 tasks होंगे task 1, task 2, task 3, 4, 5, 6, 7, basically 7 tasks होंगे और एका छोटा सा quiz वगिर आप ही होगा जिसको आपकी submit assume कर सकते हैं तो हर किसी के 4 marks होंगे तो यह जैसे जैसे आप करते जा रहे होंगे आपको इसके marks बलते जा रहे होंगे इसमें पेंट डिले करते जाएंगे तो deduction हो रही होगी ठीक है 10 marks आपका IU stock challenge है कि I am sure आपने से कुछ finance collective जिन्होंने last semester में लिया हुआ है उन्होंने stock challenge किया होगा यह young investor challenge के नाम से यह एक course basis पे था अब यह देखा जाए तो एक university level पे हो रहा है यह competition तो इसको मैं साथ साथ ब्रीफ कर दूंगा उस वक्त और 20 marks ही आपके final होंगे means you are final ऐसा नहीं है के final exam के वक्त आप इन 20 marks की तयारी कर रहे होंगे यह सारे के सारे 70 marks ongoing है साथ साथ ठीक है तोड़ी से ओर detail जो मुझे लगता है जरूरी है you should know के भाई SMEDA की website पर आप जाएंगे SMEDA की website गुगल SMEDA क्या तो प्रीफेसिबिलिटी स्टेडीज है इस पर जाएं तो आप जिस बिजनस आइडिया पर काम कर सोचना करना चाह रहे हैं मैं approval दूंगा लेकिन वो किस तरीके से होना चाहिए उस approval वगेरा वाली बात को आप इस यहां पर similar मिसाल के तोर पे मैं पास्ट में किस किस तरह के बिजनस पे काम करवा चुका हूँ ठीक है उसका idea आप यहां से ले सकते हैं मिसाल के तोर पे मैं अगर अपनी example दूँ एक चोटा सा idea के मैंने scuba diving पर उपर पहली दफ़ाई यह project पे काम करवाया था तो कुछ 2011 या 12 के अंदर कि suppose करें आप scuba diving की service देना चाहते हैं तो इसके financial estimation किस तरीके से जा रहे होंगे वो वाली बाते हैं ठीक है अगर मिसाल के तोर पे आप mineral water का plant लगाना चाह रहे हैं तो उस plant के अंदर 500 ml वाली bottle होंगी डेल डीटर वाली ml वाली bottle होंगी किस तरीके से उसकी projections होंगी उसके इसर हम fish farming पे जाना चाहते हैं तो fish farming के तौर पर इस business idea के financial feasibility किस तरीके से निकालेंगे उसके उपर idea तो sample reports of course meda की में directly बतारा मोचूद हैं समेडा की reports basically देखा जाए तो overall पूरे पाकिस्तान को repeat कर रही हैं आपको अपने इस business idea को कराची के context पे adjust करना होगा यानि copy pasting करके submit करवाएंगे वो detect हो जाएगा तो आपको उसकी cross questioning या वाइवा basics पे support होना चाहिए समेडा की reports simple reports अच्छी खासी आपके पास मौझूद है total यहाँ पर देखा जाए 200 से plus reports मौझूद है इसको आप explore करेंगे तो आपके सामने आ जाएंगी लेकिन मैंने यही सारी चीज़ें एक यहाँ पर मौझूद है लेकिन lecture one के अंदर आप जाते हैं session one तो project का idea देने के लिए team different reports आपके पास मैंने share की है jamstone leopardry अब यह क्या है आप देखेंगे तो idea हो जाएगा ठीक है second इसी तरीके से यहाँ पर अगर देखा जाए मैंने gaming zone का financial model बनाया है तो इसमें किसी और perspective में यह चीज़ें मौझूद है तो यह कैसे तरीके से report बनेगी of course इन reports के contents वगेरा क्या ह करके अच्छे तरीके से आएगा अच्छा project detail के अंदर एक और चीज़े कि जब आपके group final हो जाएंगे तो आपको इस तरह की sheet को इसमें update करना होगा हर हफते की meeting में हर meeting में में task update कर रहा हूंगा क्या आपका title क्या है कितने students मौझूद है ठीक है और इसको मैं sample के जरीए link कर जैसे के sling be make के ओपर काम वा, waitable noodles के ओपर काम वा, logistics के ओपर काम वा, consultation farm, lunch box के ओपर काम वा, solar power solution, hand sanitizer, getting service, face mark, agriculture farming, तो इस तरीके से कुछ sample business थे और मैंने कुछ sample business का idea आपको दिया था, तो हमारा comprehensive financial model को और sample financial reports को study करके आएगा, so that you can get the idea के basically हम काम क्या कर रहे हैं, तो I hope मेरी screen के पे, इस video से आप Monday को आने से पहले kindly इस तमाम चीज़ों को material, ये 20 marks की progress की details, तो सारी चीज़ें पहले से मौझूद हैं, हर चीज़ प्रोवाइड की गई हैं, kindly इसको पढ़ कर आईएगा, ठीक है, और ये course outline में भी आपको इनी तरीके से चीज़ें, briefing इस तरीके से हो रही होगी, ठीक है, basically capital budgeting ही के chapter का पूरा course किस तरीके से होगा, इसके ओपर discussion हो रही होगी, तो अगर को student late है और बीच में join करेगा, तो हम ये नहीं करेंगे, कि एक साथ में theoretical, इस topic के अंदर एक और बात, अच्छा चीज़ें, एक चीज़ें जो मैं बताना और वो ये, कि out of 14 sessions, और normally 5 to 6 ही class based है, ठीक है, बाकी देखा जाए, तो 8 to 9 sessions group meetings है, जिस तरह आप में से कुछ लोगों ने IP based काम किया हुआ है, या thesis based काम किया हुआ है, तो कुछ उस तरह का ये course है, ठीक है, तो class based, अच्छा इस class based के अंदर में जायर सी बादे, initial capital budgeting को थोड़ा सा review लेंगे, लेकिन इसकी applications हम discuss कर रहे होंगे, तो strong excel आना अच्छी जगा है, अच्छी बात है, लेकिन मैं कुछ basic चीज़ें भी discuss कर रहा हूँगा, तो हमारे जो 5, 4 या 5 session face to face, या basically 6 से 7 session होंगे, तो वो class based रखोंगा, और हो जो हमारी class online होंगे, उस online class को मैं मीटिंग से link कर दूँगा, लेकिन of course मुझे शुरू की basically मेरा plan ये है कि 4 से 5 session class based हो जाएं और आखरी वाली class 5 बीच में हमारी group meetings चल रही होंगे, कि इसमें कौन सा group किस तरीके से और क्या काम कर रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब साड़े 6 साड़े 9, आप आज आते हैं, हम अपने group meetings, of course उसी time में कर रहे होंगे, लेकिन अगर किसी वजा से कोई late हो जाता है, तो कोई मसला नहीं है, ठीक है, लेकिन उस daily basis पे जब भी session होगा group meeting का, तो हर group को मिल के जाना होगा, अपनी attendance perspective के लिए, ठीक है, लेकिन साथ-स काम भी अपने करना है, समर में ये थोड़ा सा fast जा रहा होगा, तो उसकी flexibility किस तरीके से होगी, इंशाला, Monday को हम decide कर लेंगा, I hope ये video देखने के बाद, Monday को आप आएंगे, otherwise problem हो सकती है, आपको understanding develop करने में के हम क्या है, इस video की basis पे जितना भी idea हो रहा है, देखने के बाद, आप kindly अपने तोर पे जहन में ideas लेकर आईएगा, और उन ideas को हम discuss करेंगे, कि क्या चीज़े हा रही होंगी, session 1 का material पूरा explore कीजिएगा, ठीक है, और project details को ज़रूर explore कीजिएगा, और हाँ, छोटी सी बात, जिनको students को attention है, भाई, telegram का link ये मौजूद है, और telegram के लिंक के ब इन steps की basis पर आप telegram easily join कर सकते हैं, sir, हमने login ही नहीं किया, आप वापिस इसको uninstall करके, install करके login करें, तो telegram आप easily इस group को join कर सकते होंगे, ठीक है, but अगर मुझे लगा तो मैं WhatsApp ज़रूर आप से share कर लूँगा, लेकिन फिलहाल अभी जो information प्रोवाइड की गई है, उसको follow करे तो बहतर है, ठीक है, so that's all for this video, और ये blackboard पे भी video मौझूद है, अवेलेबल, लेकिन मैं आपको इसका subscribe link भी provide कर दूँगा, ठीक है, so that's all for this video, hope, see you on Monday, आप आएंगे तो आने से पहले ये देख कर,